Hello dear learners, PG is here and welcome you in PG point. तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये सीटेट की तरफ से जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, उसके तहत आपको ये एक लेटर दिया गया जो 10 अप्रैल 2023, आप साफ साफ डेट देख पा रहे हैं। इसके अंतर्गत क्या बताया गया पहले तो हम ये देखेंगे और इससे क्या कंक्लूजन निकलेगा इसके विषय में भी हम चर्चा करेंगे। उसके बाद में यूपीटेट से भी संबंधित हम आपसे कुछ बात करेंगे, ठीक है। सीटेट दिसंबर 2022 का परिणाम <clears throat> से संबंधित सार्वजनिक सूचना है ये कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा 28 दिसंबर 2022 से 7 फरवरी 2023 के दौरान ऑनलाइन सीबीटी मोड में आयोजित केंद्रीय शिक्षक पात्रता के 16वें संस्करण का परिणाम घोषित कर दिया गया है। आपको पता है कि आप लोगों का सीटेट का रिजल्ट आ चुका था, आप लोग ऑलरेडी देख चुके थे, पहले आंसर की फिर रिजल्ट, ठीक। उसके बाद में जो सीटेट की ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी कि ये वाली जो ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर उपलब्ध है उनका सबका रिजल्ट। अब बात आती है मार्कशीट की, तो उम्मीदवारों की मार्कशीट और योग्यता प्रमाण पत्र भी जल्द ही डिजी लॉकर पर अपलोड कर दिए जाएंगे। उम्मीदवार सीटेट दिसंबर 2022 के अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र में उनके द्वारा प्रदान किए गए मोबाइल नंबर का उपयोग करके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये बात ध्यान में रहना चाहिए आपके कि ऑनलाइन आवेदन पत्र में उनके द्वारा प्रदान किए गए मोबाइल नंबर का उपयोग करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जब आपने ऑनलाइन अप्लाई किया था तो जो आपने फ़ोन नंबर यूज़ किया था ना, जिस पे आपके ओटीपी और सारे मैसेजेस वगैरह आए थे, उसी नंबर से आप ये अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाएंगे। उस नंबर का अर्थात ये कि आपने जो ऑनलाइन आवेदन पत्र यानी कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म जब भरा था सीटेट का, तो उसमें जो मोबाइल नंबर दिया हुआ आपने, ठीक है। और लेकिन इसके साथ साथ एक बात और याद रखिएगा, आपका नंबर आधार कार्ड से लिंक जरूर होना चाहिए, है ना। नहीं तो हो सकता है कि आपका डिजी लॉकर लॉकर में ये बता दे कि your certif your certificate not found just because your mobile number is not attached with your Aadhaar card, है ना, ऐसा हो सकता है। तो इसलिए ये काम, जैसे कुछ लोग होंगे जिनके आधार कार्ड में नंबर नहीं लगा होगा, तो वो लोग किसी भी जा करके साइबर कैफे या जो वो नहीं होते हैं <clears throat> संस्थान खुले होते हैं ऑनलाइन वाला सारा काम करते हैं ना, वहाँ से अपना कल करा सकते हैं इसको अपडेट। उसके अलावा इन्होंने बताया कि सीटेट परीक्षा दिसंबर 2022 का विवरण इस प्रकार है, किस प्रकार कि पेपर वन में आपके इतने उम्मीदवार रजिस्टर्ड थे, इतने प्रेजेंट थे और इतने ही केवल उत्तीर्ण हुए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यानी कि जो प्रेजेंट थे वो चौदह लाख बाईस हज़ार नौ सौ उनसठ और पास कितने हुए, मात्र पाँच लाख उनहत्तर हज़ार। अगर उसको हम छः लाख भी मान ले तो सोच लो कि आधे बच्चे भी पास नहीं हो पाए थे पहले पेपर में। दूसरे पेपर की अगर मैं बात करूं तो प्रेजेंट थे आपके बारह हज़ार सॉरी बारह लाख छिहत्तर हज़ार इकहत्तर बच्चे और पास कितने हुए? तीन लाख छिहत्तर हज़ार पच्चीस बच्चे, यानी कि केवल एक एक तिहाई बच्चा ही पास हुआ। ठीक, तो आप समझ सकते हैं कि क्या रहता है मोड। उसके बाद में उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे सीटेट और सीबीएसई वेबसाइट पर लॉगिन करके अपना परिणाम देख सकते हैं। ठीक, अब देखो ये एक बात हो गई, लेकिन अभी हाल ही में आपने एक और खबर पढ़ी थी कि सीटेट वालों का रिजल्ट जो बीएड वाला जिस जो बच्चा था उसने जिसने प्राइमरी में और इन सब के फॉर्म भरे सीटेट के लिए, उसका रिजल्ट रोक दिया जाए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में इस चीज़ के लिए उन लोगों ने याचिका वगैरह अपना डाली थी। तो उसके लिए मैम सीटेट क्या करेगा? हमने कहा देखिए हो सकता है कि वो एक काम कर दे, क्या कि रिजल्ट तो सबको दे दे लेकिन उसमें एक स्टार मार्क लगा दे। क्या लगा दे कि ये जो रिजल्ट है आपका ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर आधारित आगे माना जाएगा। हो सकता है कि ऐसा हो जाए। ठीक है, अब सोचो आपकी पहले सीटेट क्या करेगा, बीएड वाले बच्चों को अलग हटाएगा, फिर उसके बाद में डीएलएड वाले बच्चों को अलग हटाएगा, तब वो डिजी लॉकर पे इन जो है परिणाम देगा। तो ऐसे करने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो <clears throat> अब क्या होता है फाइनल ये तो आपको बाद में पता चलेगा, लेकिन जिस हिसाब से इन्होंने तेजी दिखाई है उस हिसाब से क्या मैम जुलाई में सीटेट का पेपर हो सकता है? तो देखिए अगर जुलाई में सीटेट का नोटिफिकेशन आ जाता है, मतलब अगर आपका सीटेट का नोटिफिकेशन अभी आ जाता है तो आपका पेपर जुलाई में होने की संभावनाएं हैं, और अगर नोटिफिकेशन नहीं आता है तो फिर जुलाई में पेपर नहीं होगा। फिर कब होगा मैम? हमने कहा फिर जैसे दिसंबर में होते आते हैं पेपर लगभग वैसे होंगे। उसके अलावा अगर मैं यूपी टेट की बात करूं तो यूपी टेट में तो अभी आप देख रहे हैं कि नया आयोग जो है वही नहीं बन पाया है, है ना। उनके जो जो अधीक्षक लोग होंगे उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो डिसाइड किया गया, लेकिन उस आयोग के प्रमुख कौन होंगे, प्राथमिक माध्यमिक उच्च के निरीक्षक और जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होंगे, उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो डिसाइड कर दिया गया, लेकिन ये नहीं बताया गया कि ये कौन होंगे, है ना। तो अगर आप भी सीटेट की पेपर इस बार देना चाहते हैं तो देखिए,
अगर आप भी देने जा रहे हैं यूपी टेट का एग्जाम तो चक्षु पब्लिकेशन की one of the best book आपके सामने है। ये हम सबसे पहले प्राइमरी लेवल के लिए बात कर रहे होंगे, जो इनकी स्टडी गाइड बुक आती है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से भी ले सकते हैं। मार्केट में भी चक्षु पब्लिकेशन के नाम से ये अवेलेबल है, आप वहां से भी ले सकते हैं। साथ में इस पुस्तक के अंतर्गत आपको पेपर वन जो आपका कक्षा एक से पाँच के लिए होता है उससे संबंधित तीन हज़ार से ज़्यादा अध्यायवार यानी कि लेसन वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे व्याख्यात्मक हल के साथ में, जो इस पुस्तक की खासियत है। इसके साथ में चार सॉल्व पेपर्स साथ में विश्लेषण चार्ट के साथ में मिलेंगे। आइए हम एक एक करके आपको सब चीज़ें विस्तार पूर्वक दिखा देते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि सबसे पहले इन्होंने जो आपका लेटेस्ट सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग पूरी बुक को डिज़ाइन किया है। कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन किस साल बने थे, इसी को हम कहते हैं विश्लेषण चार्ट, जिसको इन्होंने हर एक सब्जेक्ट वाइज दिखाया है। उसके बाद में सबसे पहले जब आप इस बुक को खोलेंगे तो आपको यूपी टेट के हल प्रश्न पत्र मिलेंगे। इसके साथ में जो भी हल होगा वो व्याख्यात्मक होगा, यानी कि प्रश्न एक का आंसर ए है तो वो ए क्यों है ये तक बताया गया है। उसके बाद में जैसे कि मान लीजिए आपका पहला जो भाग एक है, सेक्शन ए है बाल विकास का, वो आपका पेज नंबर वन से नाइनटीन तक दिया होगा। इस तरीके से ये इनका इंडेक्स है। सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर को पेपर देखने को मिलेगा, जो कि हल हमने आपको बता दिया है कि कैसा होगा व्याख्यात्मक। व्याख्यात्मक कैसा होता है मैम वो भी दिखा दीजिए। हमने कहा जैसे डेढ़ सौ क्वेश्चन नंबर तक आता है आपका पेपर, डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन बी जैसे इन्होंने यहाँ पर दे दिया, लेकिन इसका आंसर बी क्यों है? मान लो आपने सी लगाया था, अब आप जानना चाहते हैं कि इसका आंसर बी क्यों है, तो यही होता है व्याख्यात्मक हल, जो इस बुक की क्या है खासियत है। इस बुक को आप मार्केट के साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वहाँ से भी मंगा सकते हैं। इसके अलावा इनका प्राथमिक स्तर पर एक आपका प्रैक्टिस सेट भी आता है। प्रैक्टिस सेट में मैम क्या दिया है, हमने कहा प्रैक्टिस सेट में 2000 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न है, ये भी व्याख्यात्मक हल के साथ में, साथ में 15 प्रैक्टिस सेट और शॉर्ट सॉल्व पेपर हैं चक्षु पब्लिकेशन के, जो कि आप ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन मार्केट से भी ले सकते हैं। अगर आप बेहतरीन तरीके से अपने एग्जाम को क्लियर करके अच्छे नंबरों से यूपी टेट की परीक्षा क्लियर करना चाहते हैं तो।
देखिए, अगर यूपी टेट और सी टेट के लिए अगर हम सिर्फ ये कंपेयर कर दें आपसे कि कौन सा एग्जाम पहले होगा, तो दोनों में जो प्रबल संभावनाएं हैं वो आप देख देख लीजिए। आज कंफ्यूजन आपका दूर करते हैं हम कि अगर इनका नोटिफिकेशन अप्रैल में आ गया तो इनका पेपर ये जुलाई में ये करवा लेंगे, तो उस हिसाब से सीटेट का पेपर जुलाई में हो जाएगा। क्या यूपी टेट का पेपर मैम इतनी जल्दी हो पाएगा? हमने कहा बिल्कुल नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि अभी नया आयोग ही नहीं बना है। पहले नया आयोग बनेगा, उसके बाद कहीं जा करके उस आयोग के माध्यम से आपकी यूपी टेट की परीक्षा कराई जाएगी, जो कि इतनी जल्दी संभव नहीं है। संभव है तो सी, अगर जुलाई की बात करें तो जुलाई का पेपर जो होगा सीटेट का वो हो सकता है कि हो जाए, लेकिन वो भी किस पे निर्भर करता है? अप्रैल पे, नोटिफिकेशन पे। और यूपी टेट के एग्जाम की अगर मैं बात करूं तो ये तो तभी होगा ना जब आपका क्या होगा भैया, नया आयोग का निर्माण होगा। और जिस हिसाब से कछुआ चाल की तरह चला जा रहा है उस हिसाब से तो हमको नहीं लगता कि ये जुलाई सब इवन अगस्त तक भी यूपी टेट करा पाएंगे। मुझे तो ऐसा लगता है कहीं ना कहीं बहुत मतलब 2023 में हाँ होने की प्रबल संभावनाएं हैं कि नोटिफिकेशन वगैरह तो दे ही देंगे, नया आयोग का निर्माण बस हो जाए एक बार तो फिर चीज़ें आगे क्लियर कट हो। लेकिन सब कुछ निर्भर करता है किस पे? सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे। मुझे तो यही नहीं समझ में आ रहा है कि बच्चे को, बच्चा इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेट है और अगर हम लोग शांत बैठ करके सोचें तो सब चीज़ों का कारण क्या है? केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट का फैसला। देखो, सुप्रीम कोर्ट के फैसले की ही वजह से सीटेट पे ये बवाल हुआ, सुप्रीम कोर्ट के ही फैसले की वजह से अभी देखो सीटेट का रिजल्ट रोकना है नहीं रोकना है, इस पर चर्चा हुई। सुप्रीम कोर्ट के ही रिजल्ट की वजह से कोई भी भर्ती नहीं आ रही है, जो भर्ती आ रही है उस पर सब ब्लंडर हो जा रहा है, वो कोर्ट में चली जा रही है फिर से। क्यों? क्योंकि प्राइमरी मान्य होगा कि नहीं बीएड, इस वजह से। उसके अलावा यूपी टेट भी क्यों नहीं हो रहा है? यूपी टेट के लिए भी इस ये यूपी टेट का ना होना के दो कारण है। पहला तो ये कि नया आयोग ही नहीं बना है, और दूसरा ये कि यूपी टेट अगर वो कराते भी तो किस आधार पर करा देते, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जब अभी यही नहीं क्लियर कर पा रहे हैं कि ये बीएड वाले प्राइमरी में मान्य होंगे कि नहीं। मुझे मतलब मेरा ऐसा मानना है अगर मान्य होंगे तो बताइए, नहीं मान्य होंगे तो बताइए। बच्चों को इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेट कर दिया गया है कि क्या ही बताया जाए। हालांकि इसमें हमारा और आपका जोड़ तो चल नहीं सकता। माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो भी डिसीजन होगा वो सर्वमान्य होगा इस बार, और हमें मतलब आशा यही है कि बीएड वालों को निराशा नहीं मिलनी चाहिए, ठीक है। बाकी आप लोगों का क्या मानना है कि कब तक क्या होना है? आप लोग भी भाई ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ इसी चैनल के भरोसे रहते हैं, आपके आसपास भी आपके टीचर्स होंगे। अगर आप बीएड परसुइंग स्टूडेंट हैं तो आपके एचओडी सर मैम होंगे, फ्रेंड सर्कल में होंगे लोग, और भी बहुत सारे टीचर्स जानने में होंगे, तो वो लोग क्या कहते हैं सुपर टेट को लेकर के, वो लोग क्या कहते हैं यूपी टेट को लेकर के, ये भी आप हमसे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, ठीक है। मेरी अपनी जो भी क्या कह सकते हैं एनालिसिस थी वो हमने आपके सामने रख दी है। अब आपके साइड से चीज़ें क्या हैं ये तो आप ही हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे, है ना। ये थी एक छोटी सी जानकारी, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, धन्यवाद।